हेलो दोस्तों, jkssb की तरफ से एक नोटिफिकेशन निकली है जिसमें 772 पोस्ट्स निकाले गए हैं और वो भी डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में ये पोस्ट्स निकले हैं, जैसे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, फार्मर्स वेलफेयर और animal sheep husbandry, fisheries department, department of law, estates department और यहाँ पर फॉरेस्ट्री में पोस्ट निकले हैं, इकोलॉजी एनवायरनमेंट में, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन में पोस्ट निकले हैं, होम डिपार्टमेंट में पोस्ट निकले हैं, टूरिज्म में पोस्ट निकले हैं। तो इन पोस्ट्स को हम किस तरह अप्लाई करेंगे मैं आपको आसानी के साथ आज इस वीडियो में आपको शो करूंगा, दिखाऊंगा। जो मैं स्टेप्स आपको यहाँ बताऊंगा वही स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं और आप आसानी से अपने मोबाइल एंड्रॉयड फ़ोन के ज़रिए आप अपने फॉर्म को, एप्लीकेशन को आप अप्लाई कर सकते हो। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे इस चैनल पे जॉब्स अपडेट्स आते रहते हैं और आप मेरे WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक उस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, उसमें जॉब्स अपडेट्स आते रहते हैं। चलो आप वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आपने अपने मोबाइल या लैपटॉप में किसी भी ब्राउज़र में जाना है, जैसे क्रोम, गूगल, फायरफॉक्स, किसी भी ब्राउज़र में जाना है, वहाँ पर आपने सर्च बॉक्स में टाइप करना है jkssb.nic.in। तो जैसे ही आपने ये टाइप किया jkssb.nic.in, इसको आप सर्च करेंगे तो आपके लिए ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। ये जे jkssb की मेन वेबसाइट है, मेन पेज यहाँ पर शो हो रहा है। तो आप नीचे आएंगे तो लेफ्ट साइड में apply for various posts under advertisement 4 of 2022, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करते ही ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। राइट साइड में शो हो रहा है अप्लाई बटन, इस पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आपने अप्लाई बटन पे क्लिक किया आप इस पेज पे आएंगे। यहाँ पर आप अपना ईमेल देंगे, पासवर्ड देंगे और I am not a robot यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, चेक करेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जब आपका आईडी और पासवर्ड आपने क्रिएट किया हुआ है, यानी अगर आपने रजिस्ट्रेशन की होगी पहले से ही, अगर आप नए हो रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो आप नीचे आएंगे, do not have account sign in पे आप क्लिक करेंगे। तो आप नए हो तो आपने पहले रजिस्ट्रेशन करनी है, तो आपने यहाँ पर फर्स्ट नेम डालना है अपना, यहाँ पर मिडिल नेम डालना है और यहाँ पर लास्ट नेम डालना है। जेंडर को चूज़ करना है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर। यहाँ पर आपने ईमेल देनी है जो ईमेल एक्टिव हो, और यहाँ पर रिटाइप ईमेल, राइट साइड में रिटाइप ईमेल, इसको आप डालेंगे। नीचे वाले बॉक्स में आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पर राइट साइड में रिटाइप मोबाइल नंबर, आप यही मोबाइल नंबर फिर से टाइप करेंगे और नीचे आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा और ओटीपी दे के आप पासवर्ड एक क्रिएट करेंगे, आपको एक पासवर्ड बनाना पड़ेगा, फिर आप उस पासवर्ड को सबमिट करेंगे और आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपने फिर से मेन पेज पे आना है, जैसे इस पेज पे आपने फिर से आना है। जो आपकी ईमेल डाली थी अभी और वो आपने यहाँ डालनी है, और जो आपने पासवर्ड बनाया था, पासवर्ड क्रिएट किया था, वो आपने नीचे पासवर्ड आपने डालना है। और I am not robot इस पर आपने चेक करना है, यानी क्लिक करना है, और यहाँ पर लॉगिन पे आपने क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है और आप उसको फिर से यहाँ डाउनलोड कर सकते हो, यानी डाउनलोड एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करने के बाद। लेकिन मुझे मुझे डायरेक्टली अप्लाई करना है, मैं डायरेक्टली यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक करूँगा। मैंने यहाँ डायरेक्टली अप्लाई पे क्लिक किया तो यहाँ पर जितने पोस्ट शो हो रहे हैं मैं इन पोस्ट को अप्लाई कर सकता हूँ। तो यहाँ पर आप चेक करेंगे आपने किस पोस्ट को अप्लाई करना है और उसी पोस्ट को यहाँ पर मार्क करेंगे, यानी उस पर क्लिक करेंगे, उसको सिलेक्ट आप करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक पोस्ट को चूज़ किया है। तो अब मुझे नीचे आना है, सेव एंड कंटिन्यू पे मैंने क्लिक करना है और यहाँ नया पेज ओपन हुआ। यहाँ पर मैंने वाइल्ड लाइफ गार्ड यानी इसको चेक करना है, यहाँ पर क्लिक करना है। और यहाँ पर राइट साइड में दो ऑप्शन आ रहे हैं, यानी डिवीजन जम्मू यानी डिवीजन कश्मीर। मैं चाहूँ जो भी डिवीजन जम्मू के पोस्ट है उनको भी अप्लाई कर सकता हूँ, यहाँ पर डिवीजन कश्मीर के पोस्ट है उनको भी मैं यहाँ पर अप्लाई कर सकता हूँ। तो मैं चाहूँ तो एक को ही अप्लाई कर सकता हूँ, यानी डिवीजन कश्मीर को ही या डिवीजन जम्मू को ही। यहाँ पर आपने चॉइस यानी आपके पास चॉइस है, तो यहाँ पर अपनी चॉइस दे के आपने सेव एंड कंटिन्यू पे आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब हमने प्रेफरेंसेस देनी है और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो मैंने पहली प्रेफरेंस जैसे कि डिवीज़न कश्मीर को दी, यानी अगर मेरा पोस्ट सेलेक्ट हुआ तो मैं पहले डिवीज़न कश्मीर के पोस्ट लेना चाहता हूँ, यानी डिवीज़न कश्मीर के जो पोस्ट है यहाँ पर सिलेक्ट होना चाहता हूँ। और अगर डिवीज़न कश्मीर के पोस्ट में मैं सिलेक्शन नहीं ले पाया तो मैं डिवीज़न जम्मू के पोस्ट को मैं सिलेक्ट होना चाहता हूँ, तो उसकी प्रेफरेंस मैंने दूसरे पे रख दी। तो प्रेफरेंस देने के बाद यहाँ पर मैंने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब मुझे अपनी पर्सनल डिटेल देनी है, यानी मेरा नाम तो पहले ही दिया हुआ है रजिस्ट्रेशन करते समय। तो यहाँ पर आपने फादर्स नेम डालना है और यहाँ पर आपने मदर्स नेम डालना है। आपने जो भी यहाँ पर डिटेल डालनी है as per tenth marks card, यानी टेंथ रिकॉर्ड आपने यहाँ पर सारी डिटेल डालनी है जो भी जो कि आपके टेंथ में रिकॉर्ड हो, तो वो यहाँ पर आपने डिटेल डालनी है। अगर आपके पास कैटेगरी हो वो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो यहाँ पर यस करेंगे, या अगर आप नहीं हो यानी आप नहीं जॉब कर चुके हो अब तक तो आप नो करेंगे। तो यहाँ पर आपकी डीओबी, आपने डीओबी सिलेक्ट करनी है, आपकी डीओबी क्या है, आप मैरिड हो या नहीं हो तो आप यस और नो करेंगे। यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर आपने डालना है और इशूइंग अथॉरिटी यानी डोमिसाइल सर्टिफिकेट किसने इशू की वो आपने यहाँ डालना है।
तहसीलदार ने फॉर एग्जांपल। फिर आपने डिवीज़न को सिलेक्ट करना है और फिर आपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद आपने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपने रेजिडेंशियल एड्रेस यहाँ पर आपने डालना है, जैसे आपका house number, room number, locality, मोहल्ला, वार्ड नंबर, विलेज, आपका डिवीज़न, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका तहसील, ब्लॉक, पंचायत और पिन कोड, वो सारी डिटेल आपने एज़ पर योर रिकॉर्ड आपने यहाँ डालना है। देखिए कैंडिडेट्स यहाँ पर मिस्टेक करते हैं कि वो यहाँ पर जो रिकॉर्ड डिटेल देते हैं वो उसका कोई डॉक्यूमेंट प्रूफ नहीं होता है, वैलिड डॉक्यूमेंट प्रूफ नहीं होता है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के वक्त उन्हें प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर एज़ पर डॉक्यूमेंट आप डिटेल डालिए। तो यहाँ पर सारी डिटेल डाल दी और यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पे मैंने अब क्लिक किया। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक और पेज ओपन हुआ। यहाँ पर शो करता है कि आपकी करंट एड्रेस जहाँ पर आप रहते हो, क्या ये आपका परमानेंट एड्रेस है, तो यस करेंगे, सेम एज परमानेंट एड्रेस। अगर आपका करंट एड्रेस जहाँ पर आप रहते हो परमानेंट एड्रेस के साथ मैच नहीं होता है तो यहाँ पर नो करेंगे, लेकिन मैंने यहाँ पर यस कर दिया, same as permanent address, current address same as permanent address है। तो यहाँ पर यस करने के बाद मैंने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक किया। यहाँ पर अब मुझे डिटेल देनी है, यानी पे यानी कि मेरे पास आर बी ए सर्टिफिकेट है, तो वहाँ पर इशू डेट इशू डेट मुझे यहाँ पर डालना है कि आर बी ए कब इशू हुई है और किसने इशू की है। सपोज तहसीलदार ने इशू की है। Are you specially abled person, क्या आप फिजिकली हैंडीकेप्ड हो, यस आर नो करेंगे। Are you employee of Jammu and Kashmir, yes or no करेंगे। क्या आप एम्प्लॉय रह चुके हो या इस वक्त हो employee. Are you ex serviceman, क्या आप जॉब कर चुके हो और इस वक्त एक्स सर्विसमैन हो, यस आर नो करेंगे। यस आर नो करने के बाद यहाँ पर आप सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर एक नया पेज ओपन हुआ। यहाँ पर आप सबको नो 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 करेंगे, क्योंकि अगर यहाँ पर दिखाया है कि आपके ऊपर कोई एफआईआर तो नहीं है, क्या आपके ऊपर कोई प्रोसिक्यूशन पेंडिंग नहीं है, कोई चार्ज शीट तो नहीं है, इसी तरह सब पे आप नो करेंगे। तो यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पर अब नए नई डिटेल देनी है, यानी एकेडमिक क्वालिफिकेशन डिटेल आपने देनी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पेज है, यहाँ पर इसमें गलती नहीं होनी चाहिए। टेंथ बोर्ड को आप चूज़ करेंगे कि आप किस बोर्ड से टेंथ क्वालिफाई कर चुके हो, जेके बोर्ड से यानी Jammu and Kashmir board of school education, या C B S C B S E से, यानी या आई सी एस ई से, या किसी अदर से। तो यहाँ पर आप चूज़ करेंगे। टेंथ की परसेंटेज डालेंगे पहले वाले बॉक्स में, दूसरे बॉक्स में टेंथ रिजल्ट डेट आप डालेंगे, यानी आपके मार्क्स कार्ड में शो हो चुका है कि आपकी रिज़ल्ट नोटिफिकेशन कब निकली है, उस पर डेट शो हुआ होता है और वो आप यहाँ पर डालेंगे।
टेंथ में आपने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं वो यहाँ पर डालेंगे और टेंथ में मैक्सिमम मार्क्स कितने थे। फिर आप नीचे आएंगे तो नीचे ट्वेल्थ बोर्ड कहाँ से आपने किया, क्वालिफाइड ट्वेल्थ किस बोर्ड से, वो यहाँ पर आप मार्क करेंगे। ट्वेल्थ की परसेंटेज, ट्वेल्थ रिजल्ट डेट और ट्वेल्थ मार्क्स का मार्क्स आपने कितने ऑब्टेन किए हैं और ट्वेल्थ में मैक्सिमम मार्क्स कितने में से थे वो यहाँ पर आप डाल देंगे। फिर आप नीचे आएंगे, आप फिज़िकल स्टैंडर्ड जो आपका होगा वो यहाँ पर आप चूज़ करेंगे, यानी मेल के लिए 163 सेंटीमीटर है हाइट होनी चाहिए मिनिमम, और फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। फिज़िकल स्टैंडर्ड है ये, ये जो पोस्ट, ये जो स्टैंडर्ड है ये उस पोस्ट के लिए जो मैंने सिलेक्ट किया, ये सब के लिए नहीं है। तो यहाँ पर यस आर नो करना है। यहाँ पर फिजिकल फिटनेस टेस्ट और मेल के लिए, मेल के लिए 25 किलोमीटर्स है और फीमेल के लिए 16 किलोमीटर्स इस पोस्ट के लिए। और नीचे है physical fitness from certificate from CMO, यानी इस पोस्ट के लिए सीएमओ से फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बनानी है, तो इसके लिए आप यस करेंगे। तो यहाँ पर फिर आप सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर एक नया पेज ओपन हुआ। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है do you possess the prescribed education qualification as per the advertisement notification, यहाँ पर आप यस करेंगे। और नीचे आप choice of centre, examination centre, यानी आप एग्ज़ाम जम्मू डिवीज़न में देना चाहते हो या कश्मीर डिवीज़न में, वो यहाँ पर आप चूज़ करेंगे। फिर आप सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नीचे आएंगे और यहाँ पर I agree पे आप मार्क करेंगे, चेक करेंगे। फिर सेव एंड कंटिन्यू पे आप फिर से क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर अब आपने फ़ोटो को अप-, अपलोड करना है और अपने सिग्नेचर को अपलोड करना है। तो यहाँ पर आप ब्राउज़ पे क्लिक करेंगे और अपने मोबाइल के गैलरी में से या अपने लैपटॉप के गैलरी में से आप फ़ोटो को चूज़ करेंगे। फ़ोटो का साइज़ आप 50 के बी से नीचे रखिएगा। और यहाँ पर आपने फ़ोटो चूज़ किया और यहाँ पर आप साइन को भी चूज़ करेंगे। अपनी गैलरी में जाके अपने साइन को यहाँ पर अपलोड करेंगे और फिर साइन का भी 50 के बी से कम रखेंगे आप, सिग्नेचर का साइज़ भी जेपीजी में आप रखेंगे। तो यहाँ पर दोनों को आप जेपीजी में आप रखेंगे। तो यहाँ पर आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पर सारी डिटेल शो हो जाएगी। जो आपने सारी डिटेल दी हो दी है वो सारी डिटेल यहाँ पर शो होती है। तो यहाँ पर आप पूरा चेक करिएगा कि आपने कहीं मिस्टेक तो नहीं कर बैठे, कहीं आप गलती तो नहीं कर बैठे। तो अगर आप यहाँ पर कहीं भी मिस्टेक कर, कर बैठे तो आप यहाँ पर करेक्शन कर, कर सकते हो, लेकिन जब आपने सबमिट कर दिया तो आप फिर करेक्शन नहीं कर सकते हो। लेकिन jkssb की तरफ से जब एक नोटिफिकेशन आती है, जब जब क्लोजिंग डेट हुआ करता है एप्लीकेशन का, उसके बाद पाँच दस दिन के बाद क्लोजिंग डेट के बाद एक एप्लीके नोटिफिकेशन आती है कि एडिट ऑप्शन का नोटिफिकेशन आता है कि आप अपने एप्लीकेशन को एडिट कर सकते हो। अगर किसी ने कहीं गलती कर बैठे तो आप उस वक्त एडिट कर सकते हो। मैं नीचे आया, अब इस पेज पे बिल डेस्क पे मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पर प्रोसीड टू पेमेंट पे मैंने क्लिक किया क्योंकि अब मुझे इसके लिए पेमेंट करनी है। पेमेंट बहुत ज़्यादा है Jkssb की तरफ से फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। तो यहाँ पर मैंने प्रोसीड टू पेमेंट पे यहाँ पर क्लिक किया। मैं क्रेडिट कार्ड के ज़रिए यहाँ पर पे कर सकता हूँ, डेबिट कार्ड के ज़रिए यहाँ पर पे कर सकता हूँ। यहाँ पर मैं जेके बैंक का, का डेबिट कार्ड में यूज़ कर सकता हूँ या अदर कोई डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग में यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर सारी डेबिट कार्ड की डिटेल दे के मुझे यहाँ पर पेमेंट करनी है। तो जब मेरी पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी तो मेरे लिए ऐसा कुछ पेज ओपन हो जाएगा, यानी जो प्रिंट आउट एप्लीकेशन है वो ऐसा कुछ ओपन हो जाएगा। तो मुझे उसके नीचे आना है, बॉटम पे आना है, यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन दिया होगा उस पर मुझे क्लिक करना है। तो यहाँ पर सेव एज पीडीएफ पे मुझे क्लिक करना है, तो सेव करना है। इसका मैं अपना खुद नाम रखूँगा, अपना अपने चॉइस का कोई नाम रखूँगा। तो फिर मुझे सेव बटन पे क्लिक करना है और मेरी ये एप्लीकेशन सेव हो हो जाएगी। तो थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। और अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर ये आप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो जॉब्स अपडेट्स आते रहते हैं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, good bye.